हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ divine masculine and divine feminine की करंट एनर्जी। ठीक है, डिवाइन फेमिनाइन आपके लिए खुद से प्यार करना, खुद पर फोकस करना, अपने चक्रास पे काम करना। आपको इस वक्त हार्ट चक्रा में भी पेन हो रहा होगा तो हार्ट चक्रा पे आप काम करें और सोलर प्लेक्सस पे ज़रूर काम करें। पीला कलर का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। खाने में भी आप पीले रंग का इस्तेमाल करें। सो पीला रंग जो होता है वो प्यार का होता है, बसंत ऋतु का होता है, आपके विश्वास का होता है, आपके अनकंडीशनल लव का होता है। सो अपने सोलर प्लेक्सस पर काम कीजिए, अपने हार्ट चक्रा पर काम कीजिए। आपको हारना नहीं, आगे बढ़ते जाना है, रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के। ओ राही ओ राही, आपको आगे बढ़ना है, बढ़ते जाना है। ये सोचना है कि मेरा एक पैर नहीं है, मेरा एक पैर कट गया है और सा, सामने हिमालय पर्वत है, एक ऊंचा पर्वत है जिस पर मुझे चढ़ना है और आगे बढ़ते जाना है और अपने सोल पर्पस की ओर बढ़ना है। आप समझ लीजिए मेरा एक पैर नहीं है और मुझे आगे बढ़ना है और सामने एक हिमालय पर्वत है। आपको बढ़ना है और खुद पर बैलेंस बनाना है, बेफिक्र होकर यूनिवर्स को याद कर कर आपको आगे बढ़ना है। आप उस पहाड़ पे चढ़ जाती हो तो आपकी जीत हंड्रेड परसेंट है, आपकी जीत होगी। सो डिवाइन फेमिनाइन, आप सही जा रहे हो, बहुत बैलेंस किया है आपने, खुद पर फोकस किया है, सेल्फ लव किया है, आपकी ग्रोथ आ रही है। सो गॉड ब्लेस यू। अभी हमारे डिवाइन मैस्कुलाइन की करंट एनर्जी है, अभी वो ठीक नहीं है, बिल्कुल स्टक है, लेकिन कहीं ना कहीं उन्हें विश्वास है कि डिवाइन फेमिनाइन उनके लाइफ में कुछ मायने रखती हैं। उन्हें ये एहसास हो रहा है, घर में झगड़े हो रहे हैं, परेशानियां हो रही हैं, कार्मिक से लड़ाइयाँ हो रही हैं, लेकिन वो अपने आप को इस वक्त डिवाइन फेमिनाइन को याद कर रहे हैं। उनके बगैर वो अधूरा फील कर रहे हैं। उन्हें अब सोचने पर मजबूर किया जा रहा है कि वो अब किधर जाएं। ये सब यूनिवर्स डिवाइन का खेल है, सब वो करवा रहे हैं। सो डिवाइन मैस्कुलाइन सोच रहे हैं कि अब मैं क्या करूं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैं किधर जाऊं। ठीक है, बीच मझधार में अटके हुए महसूस कर रहे हैं। डिवाइन फेमिनाइन आपको बता दिया जाए कि डिवाइन मैस्कुलाइन कुछ धर्म के राह पर भी आगे बढ़ रहे हैं। अभी वो बहुत ही दिल दिमाग से सोच विचार रहे हैं, कार्मिक कनेक्शन को लेकर कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हैं, उस वक्त को याद कर रहे हैं जब वो अपने आप को खुशी महसूस करते थे डिवाइन फेमिनाइन के साथ, खुशी को अपने से दूर कर दिया है, वो भी अभी इस वक्त सोच रहे हैं जिससे मेरी साँसें चलती है, वो एनर्जी मेरी है, यानी डिवाइन फेमिनाइन की एनर्जी अभी उन्हें काफ़ी महसूस हो रही है। खुद को धर्म की राह पर जाने में आगे बढ़ रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं अपने आप को बैलेंस करने के लिए, अपने ऊपर फोकस भी कर रहे हैं। प्रेशर है उनके दिल दिमाग में, उन्हें समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी धर्म के राह पर चलना स्टार्ट कर दिया उन्होंने। खुद को अकेला फील कर रहे हैं, ठीक है, कार्मिक के साथ हैं पर वो प्यार का कनेक्शन नहीं है, बस एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये डिवाइन मैस्कुलाइन की फीलिंग्स आ रही है। डिवाइन मैस्कुलाइन को प्रेशर किया जा रहा है, डिवाइन मैस्कुलाइन को यूनिवर्स के तरफ से, डिवाइन के तरफ से उनके दिल दिमाग को प्रेशर किया जा रहा है कि आप डिसीजन लो, आप डिसीजन लो। लेकिन डिवाइन मैस्कुलाइन अभी इतना उनको सोच नहीं है कि हमें क्या करना है। इस वक्त अपने आप को, दिल दिमाग को कंट्रोल कर रहे हैं, डिवाइन फेमिनाइन को मिस कर रहे हैं और आगे बढ़ने की ओर सोच रहे हैं। प्यार का एहसास सिर्फ डिवाइन मैस्कुलाइन को भी नहीं है, डिवाइन फेमिनाइन को भी है। आज भी और कल भी हमेशा दोनों एक समान सोचते हैं, लेकिन यहाँ डिवाइन फेमिनाइन खुद को बैलेंस कर रही हैं, बहुत अच्छे से इनर वर्क कर रही हैं, आगे बढ़ रही हैं, खुद को प्यार कर रही हैं। क्यों कर रही हैं? क्योंकि खुद को अपने सोल पर्पस की ओर बढ़ रही हैं, अपने रीयूनियन के करीब आ रही हैं। तो बहुत ही याद आ रहा है डिवाइन मैस्कुलाइन को डिवाइन फेमिनाइन की वो बातें जो उन दोनों मिलकर किया करते थे, बहुत ही याद आ रहा है, बहुत याद आ रहा है, याद आ रहा है तेरा प्यार। तो डिवाइन मैस्कुलाइन की ऐसी करंट एनर्जी आ रही है, एक दिन भारी पड़ रहा है, एक एक दिन उन्हें भारी पड़ रहा है, बस लगता है कि मैं तुम्हारे पास हमेशा के लिए चला आऊँ। कभी-कभी वो कंट्रोल खो देते हैं और खुद पर कंट्रोल करने के बाद वो फिर अपने आप को कोसते हैं कि मैं ऐसा क्यों किया अपने डिवाइन फेमिनाइन के साथ, जो मैंने उसे दर्द दिया वो दर्द मैं आज फील कर रहा हूँ।
मैं सारी खुशी तुम पर निसार कर दूँगा। डिवाइन फेमिनाइन को बोल रहे मैं तुम पर सारी ज़िंदगी, सारी खुशी निसार कर दूँगा। मेरे पास सब कुछ है, मैंने जो चाहा वो पाया, लेकिन तुम्हें नहीं पाकर मैंने कुछ नहीं पाया। So divine feminine current energy हमारे डिवाइन मैस्कुलाइन की है, वो बहुत पेन में है, अपने गलतियों को एहसास कर रहे हैं, उन्हें प्रेशर किया जा रहा है डिवाइन के तरफ से आगे बढ़ने के लिए, और कहीं ना कहीं बहुत डिवाइन मैस्कुलाइन धर्म की राह पे चलने लगे हैं, कार्मिक कनेक्शन से दूर जाने के लिए सोच रहे हैं। इस वक्त आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, आप, आपकी एनर्जी जो है वो डिवाइन मैस्कुलाइन भी है। आपको जितने अच्छे से इनर वर्क करना है कीजिए, ताकि डिवाइन मैस्कुलाइन की अच्छी सी एनर्जी आप सेंड करें, अपने निर्णय को वो सही दिशा में लेकर जाएँ और आपकी रीयूनियन हो। डिवाइन मैस्कुलाइन काफ़ी सोच रहे हैं आपको लेकर। सो डिवाइन फेमिनाइन अभी आपको हार्ट चक्रा में भी पेन हो रहा होगा, सो प्लीज़ अपने अपने हार्ट चक्रा पे वर्क कीजिए, सोलर प्लेक्सस पे काम कीजिए, ठीक है। लेकिन आपको रुकना नहीं है, बस आगे बढ़ते जाना है। आप देखिए, आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगी आपके अच्छे दिन आने शुरू हो जाएँगे, रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। सो, आपकी कर्मा हीलिंग हो रही है और डिवाइन फेमिनाइन और डिवाइन मैस्कुलाइन की भी कर्मा हीलिंग हो रही है। सो, अपने पर्पस की ओर बढ़िए, आगे बढ़ते रहिए और अच्छे से हीलिंग अपने डिवाइन मैस्कुलाइन को सेंड कीजिए ताकि वो ज़्यादा टेंशन ना ले, अपने अपने खुद पर फोकस करें, अपने डिसीजन को सही दिशा में लेकर जाएं और आपकी रीयूनियन हो। इसलिए अपने सारे चक्रास पे भी काम कीजिए, अपने ऊपर सेल्फ लव कीजिए। आप खुद से जितना प्यार करेंगे दुनिया आपसे प्यार करेगी और आपकी रीयूनियन तय है। तो अपनी सोल पर्पस की ओर बढ़िए और इतना आपको होना चाहिए कि मुझे क्या करना है नहीं करना है। आप इस वक्त उस स्टेज पर हो, सो आप डिसीजन ले सकते हो और आगे बढ़िए। अपने ब्रीदिंग एक्सरसाइज ज़रूर कीजिएगा। कभी भी टेंशन हो, डिप्रेशन हो तो दो से तीन मिनट आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए, ठीक है, और खुद सेल्फ लव कीजिए। सो डिवाइन मैस्कुलाइन अभी काफ़ी परेशान है, वो बोल रहे हैं हम वही हैं, तुम वही हो, फिर ये दुनिया क्यों है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है तुम्हें किस तरह पाऊँ। सो डिवाइन फेमिनाइन आपको हीलिंग सेंड करनी है डिवाइन मैस्कुलाइन को, ठीक है। मेडिटेशन के वक्त बैठिए, अपने मेडिटेशन से उन्हें प्यार सेंड कीजिए, उनको अपनी फीलिंग सेंड कीजिए और अच्छे से उनसे बात कीजिए मेडिटेशन के वक्त, और तब वो उनको अच्छी हीलिंग मिलेगी और अपने आप सोल पर्पस की ओर बढ़ रही हैं, सही दिशा में जा रही हैं, बहुत अच्छे से इनर वर्क कर रही हैं। खुद पर आपने ऐसे बैलेंस बनाया है कि अब कुछ ही दिनों में आपकी ग्रोथ आने वाली है, आपकी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। सो आप आगे बढ़िए, ठीक है।
सो टेंशन लेनी नहीं, आपको टेंशन लेना नहीं है, आपको जितना सब लोगों को आपको माफ़ करना, आपके कार्मिक हो, आपके जो भी हो, जो आपका अच्छा भी नहीं चाह रहे हैं उसे भी माफ़ करना है। अपनी सोल फैमिली जो भी आपसे जुड़ी हुई है, कुछ भी आपसे बात पूछते हैं तो उन्हें आपको हेल्प करना है, एक दूसरे को हेल्प करना अब आप शुरू कर दीजिए डिवाइन फेमिनाइन। सो हमारे डिवाइन मैस्कुलाइन की करेंट एनर्जी है, उन्हें आपकी प्यार की ज़रूरत है, जो आप मेडिटेशन के थ्रू उनसे heart to heart connection feeling send कीजिए और अच्छे से इनर वर्क कीजिए। देखिए आपका सोल पर्पस, आपका ग्रोथ सामने है और आपका रीयूनियन तय है। सो हमारी डिवाइन फेमिनाइन खुद पर भरोसा कीजिए, यूनिवर्स पे भरोसा कीजिए, एंजल्स पे भरोसा कीजिए और जितने लोग आपसे अच्छे से नहीं बात करते हैं उन्हें भी प्यार से बात कीजिए, उन्हें माफ़ करना सीखिए, ठीक है। देखिए आपकी, आपकी जो ग्रोथ है वो कहाँ जा रही, आप, आपको खुद नहीं पता, आप बहुत आगे बढ़ गई और बढ़ते जा रही हो। सो गॉड ब्लेस you. हमेशा पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। पॉजिटिव सोचेंगे सफलता अवश्य मिलेगी। सो गॉड ब्लेस you. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। वीडियो अगर अच्छी लगती तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। So thank you so much.